Hi guys, Radhe Radhe. Welcome है आप सब लोगों का BALAJI CLASSES में। ठीक गाइस, आज हम लोग BALAJI CLASSES by Atul Bajpai में हिस्ट्री में और देखेंगे गाइस गुप्त साम्राज्य। ठीक है गाइस, हम जो पिछले वीडियो देख चुके हैं, हम लोगों ने चंद्रगुप्त वंश, मौर्य वंश, पीछे आगे हमने बौद्ध धर्म पढ़ा था, जैन धर्म पढ़ा, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे तो जाके देख लीजिए। आइए गाइस स्टार्ट करते हैं। ठीक है, ये कहानी शुरू होती है गुप्त वंश की। गाइस किसकी बात कर रहे हैं गाइस? गुप्त साम्राज्य की, यानी गुप्त वंश की बात कर रहे हैं। तो गुप्त वंश की कहानी स्टार्ट कहाँ से होती है? गुप्त वंश की कहानी स्टार्ट होती है, गुप्त वंश का संस्थापक sri gupt था। गुप्त वंश की स्थापना किसने थी गाइस? गुप्त वंश की स्थापना sri gupt जी ने की थी। तो इसकी कहानी शुरू होती है sri gupt से। इसने 240 से 280 ईस्वी तक शासन किया था। गाइस अब ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर ईसा पूर्व का काम खत्म हो गया। तो पहला पॉइंट, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? sri gupt, जिसने 240 से 280 ईस्वी तक शासन किया था। ओके गाइस, क्लियर हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, वॉइस क्लियर है, सब क्लियर आ रहा है। ठीक गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे देखते हैं, sri gupt ने मृगशिखावन, कहाँ गाइज? मृगशिखावन में एक मंदिर का निर्माण कराया था। तो sri gupt जी ने, यहाँ से एक क्वेश्चन गाइज इंपॉर्टेंट बन गया है कि मृगशिखावन में एक मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो गाइज sri gupt ने। किसने कराया था? sri gupt, जो कि गुप्त वंश का संस्थापक था। ओके गाइज, क्लियर हो रहा है, सब वॉइस क्लियर आ रही है, ठीक है। आगे लिखा है Ghatotkach. क्या बात कीजिए, Ghatotkach का उत्तर, यहाँ का बात कर ली जाए, sri gupt का उत्तराधिकारी उसका पुत्र Ghatotkach का। तो sri gupt आया पहले, अब सेकंड नंबर पे कौन आया? पहले फर्स्ट पे आया sri gupt और सेकंड पे आ गया उसका पुत्र Ghatotkach. कौन आया गाइज? Ghatotkach की बात कर रहे हैं, जिसने 280 से लेकर 319 ईस्वी तक शासन किया। इन्होंने 240 से 280 तक, फिर 280 से 319 ईस्वी तक शासन किया। Ghatotkach का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त प्रथम था। Ghatotkach का उत्तराधिकारी कौन था गाइज? चंद्रगुप्त प्रथम था, जिसने 320 से 335 ईस्वी तक शासन, 319 में इनका शासन खत्म होता है, तो 320 से ये जाते हैं और 320 से 335 ईस्वी तक शासन किया। चंद्रगुप्त की बात आ गई है तो गाइस थोड़ा सा पीछे चलते हैं और रिवाइज करते हैं, बताना होगा आप लोगों को। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा देख लीजिए, अगर देखा है तो बताइए कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किसकी सहायता से घनानंद को परास्त किया था? किसकी सहायता से गाइज? चाणक्य की। किसकी सहायता से गाइज? चाणक्य की। और चाणक्य की पुस्तक का क्या नाम था बताइए गाइस, क्या नाम था? किस सब्जेक्ट पे लिखी थी उन्होंने? अर्थशास्त्र पे लिखी थी। किस पे लिखी थी? अर्थशास्त्र पे लिखी थी। आएगा समझ में। आगे बात कर ली जाए, चंद्रगुप्त के बाद कौन आता है गाइस? बिंदुसार। और बिंदुसार के बाद कौन आता है गाइस अगले नंबर पर? अब लोग बताते रहे, बिंदुसार के बाद कौन आता है? अशोक। ठीक है गाइस, ये सारी चीज़ें आपको एक सीक्वेंस से अच्छे से याद होगी, अगर नहीं याद है तो जाके हमारे पिछले वीडियो देख लीजिए। ठीक है गाइस, तक्षशिला में हुए विद्रोह के लिए किसे भेजा गया था? अशोक और सुसीम को। यस गाइस, है ना, यस गाइस। आगे देखते हैं चंद्रगुप्त, किसे बात की जा रही है गाइस? चंद्रगुप्त की बात करें, चंद्रगुप्त प्रथम को गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम को ही गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी देवी से विवाह किया था। तो चंद्रगुप्त प्रथम ने किससे विवाह किया? लिच्छवी राजकुमारी देवी से विवाह किया था।
चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराज धीराज की उपाधि धारण की। इंपॉर्टेंट है गाइस, वन लाइनर एक नोट्स बना रहे हैं तो उसमें लिखिए महाराज धीराज की उपाधि धारण करने वाला चंद्रगुप्त प्रथम था। ठीक है, आगे लिखा है 319 ईस्वी से एक नया संवत गुप्त गुप्त संवत की शुरुआत की है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है गाइस, क्या है कि जिसने एक गुप्त संवत चलाया था उसका क्या नाम था? चंद्रगुप्त प्रथम थे जिन्होंने गुप्त संवत को चलाया था। ठीक है अगला तो अगर अपनी पीछे वीडियो देखी है तो तो ये आपको कमेंट बॉक्स में नीचे जाकर बताना कि शक संवत की शुरुआत किसने की थी। ये हमने पढ़ा दिया है सारा, इसको आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में। गुप्त वंश का सर्वप्रथम लिखा है, गुप्त वंश में सर्वप्रथम रजत मुद्रा का प्रचलन चंद्रगुप्त प्रथम ने कराया था। ठीक है, रजत की मुद्रा का प्रचलन किसने कराया था? चंद्रगुप्त जी ने कराया था। ठीक है, किस वंश का संस्थापक था? ये गुप्त वंश से रिलेटेड था और गुप्त वंश का पहला सबसे पहले हुए गाइस बात की अभी हमने, सबसे पहले गुप्त जी थे, ठीक, जो sri gupt जी थे, फिर उसके बाद आया Ghatotkach आया और इनका नंबर था तीसरा। ठीक गाइस, आगे चलते हैं, आगे देख लें चम, चम, आगे चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी उसका पुत्र कौन था? समुद्रगुप्त। चंद्रगुप्त याद उसका अधिकारी उत्तराधिकारी कौन आया? समुद्र गुप्त आया गाइस। आगे देख लेते हैं जो 335 ईस्वी में आगे बात करें समुद्रगुप्त ने आर्यव्रत के नौ शासकों तथा दक्षिण व्रत के बारह शासकों को परास्त किया था समुद्रगुप्त जी ने। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पॉइंट उठा पूरा है कि आर्यव्रत के नौ शासकों तथा दक्षिण व्रत के बारह शासकों को परास्त किया था। आगे लिखा समुद्रगुप्त की विजयों का उल्लेख प्रतिहार, क्या लिखा है? प्रतिहार के प्रशस्ति काव्य प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है। ठीक है गाइस, प्रतिहार क्या लिखा है, है ना, के प्रयाग प्रशस्ति से मिलता है। ठीक है, आगे बात करें विसेंट के अनुसार समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टार्ट कीजिए, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? विसेंट स्मिथ के अनुसार समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। गाइस अब यहाँ से एक पॉइंट ये पुटअप होता है कि कि भारत का नागार्जुन किसे कहा जाता है, ये आपको बताना है। नागार्जुन किसे कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में बताइए गाइस, जल्दी से कीजिए। नागार्जुन किसे कहा जाता है, हमने पीछे पढ़ चुके हैं, जो लाइट ऑफ एशिया गौतम बुद्ध के जीवन से रिलेटेड एडविन आर्नल्ड जी ने लिखी थी, जिन्हें भारत का नागार्जुन कहा जाता है। ओके गाइस, ठीक है, आगे बात कर लेते हैं, है ना, उन्हीं को तो कहा जाता है शायद गाइस, हाँ गाइस उन्हीं को तो कहते हैं ऐसे ना। आगे लिखा है समुद्रगुप्त ने, अगर कोई हो जाए तो एक बार गूगल करके चेक कर लीजिए, ठीक, डाउट हो सकता है। तो समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ यज्ञ कराने के बाद अश्वमेघ वार्ता की उपाधि धारण की। जब अश्वमेघ यज्ञ कराया तो उसे अश्वमेघ वार्ता की उपाधि धारण की, यानी अश्वमेघ आर्पा की उपाधि से सम्मानित किया गया। आगे भाई इस बात कर लेते हैं समुद्रगुप्त के समकालीन आगे लिखा है लंका नरेश समुद्रगुप्त के समकालीन लंका नरेश मेघवर्ण था। कौन था लंका का राजा? मेघवर्ण था, जिसने समुद्रगुप्त के दरबार में गया था और एक मठ बनवाने की अनुमति मांगी थी। तो समुद्रगुप्त के समय श्रीलंका का नरेश मेघवर्ण, जिसने समुद्रगुप्त के दरबार में गया तथा एक मठ बनवाने की अनुमति मांगी थी। समुद्रगुप्त लिखा है सिक्कों पर वीणा बजाती हुई आकृति। फिर इंपॉर्टेंट है गाइस समुद्रगुप्त, वन लाइनर नोट कीजिए। समुद्रगुप्त ने सिक्कों पर वीणा बजाती हुई अंकित जो उसके संगीत प्रेमी होने को बताती है। इससे मालूम चलता है कि उसके सिक्कों पर बीड़ा बजाती हुई मुद्रा अंकित थी, जिससे मालूम चलता है कि वो संगीत का प्रेमी था। आगे लिखा है इसे कविराज की उपाधि भी इसने धारण की थी। किसकी उपाधि? कविराज की उपाधि भी इसने धारण की थी। समुद्रगुप्त ने लिखा है विक्रमांक, ठीक है, कौन कौन सी उपाधियां धारण की देख लीजिएगा। समुद्रगुप्त ने विक्रमांक, व्याघ पराक्रमण तथा राजाधिराज की उपाधि धारण की थी। राजाधिराज की तीन उपाधियों से सम्मानित समुद्रगुप्त ने विक्रमांक, व्या, व्याघ पराक्रमण तथा राजाधिराज की उपाधियां भी धारण की थी। ओके गाइस, क्लियर हो रहा है, आगे चलते हैं। आगे बात की जाए तो इलाहाबाद की, ये गाइस यहाँ फिर इंपॉर्टेंट आ गया थोड़ा सा। देखिए इलाहाबाद के अभिलेख में समुद्रगुप्त की धर्म प्रचार बंधु उपाधि का लेख मिलता है। समुद्रगुप्त विष्णु का उपासक था। फिर इंपॉर्टेंट है, समुद्रगुप्त इसके इसका उपासक था। समुद्रगुप्त जी जो थे वो विष्णु जी के उपासक थे। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी उसका बड़ा पुत्र रामपुत्र था। इसने अपनी पत्नी ध्रुवा, इनकी पत्नी कौन थी? ध्रुवा देवी को शक राजा को भेंट कर दिया था। अपनी पत्नी को ही इन्होंने भेंट कर दिया था। कौन? समुद्रगुप्त का पुत्र, उसका उसका बड़ा बेटा, ठीक है, रामपुत्र। क्या नाम था? तो समुद्रगुप्त वंश की स्थापना हुई। गुप्त वंश पहले शुरू हुआ, sri gupt आया, Ghatotkach आया, है ना, ये सब लोग। अब लास्ट में कौन आ गया है? समुद्रगुप्त का पुत्र रामपुत्र, जिसने क्या किया? ध्रुवा देवी को ही राजा को भेंट कर दिया। चंद्रगुप्त द्वितीय आ गया गाइस, ने शक राजा की हत्या कर दी और बड़े भाई रामपुत्र को मारकर सिंहासन प्राप्त कर लिया। ठीक गाइस, क्या किया? चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि रामपुत्र का रामपुत्र का भाई समुद्रगुप्त का दूसरा बेटा द्वितीय पुत्र शक राजा की हत्या कर दी। उसी शक राजा को जिसने अपनी पुत्री पत्नी ध्रुवा को दे दिया था, हत्या कर दी तथा बड़े भाई रामगुप्त की भी हत्या कर दी और सिंहासन पर शासन कर लिया। तो अब कौन आ गया? चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय आ गया। आगे का इस बात कर लेते हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय अपने राज्य विस्तार के लिए युद्धों और वैवाहिक संबंधों का प्रयोग किया था। युद्धों और वैवाहिक संबंधों का प्रयोग और किसने किया था अपने राज्य को विस्तार के लिए? जरा एक बार बता दीजिए, कमेंट सेशन में जाके बता दीजिएगा। इस हर्यक वंश का संस्थापक कौन था?
बिंबसार। तो बिंबसार जी ने भी अपने अपने जो है राज्य विस्तार के लिए वैवाहिक संबंधनों का और युद्धों का प्रयोग, राज्य विस्तार के लिए युद्धों और वैवाहिक संबंधनों का प्रयोग किया था। ठीक है गाइज, क्लियर हो रहा है? ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछ लेते हैं। रथ शिला कंटक और रथमूसल, ये दो हथियारों का प्रयोग किसने किया था? उसका नाम बताना है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर। ठीक है गाइस, किसने किया था? आजाद शत्रु ने। ठीक है, आगे देखते हैं गाइस। ठीक है, विशाख दत्त कृत नामक देवकी चंद्रगुप्त, क्या लिखा है? विशाख दत्त। गाइस कौन गाइस बात की जा रही है? विशाख दत्त कृत, विशाख दत्त द्वारा लिखा गया नाटक देवकी चंद्रगुप्त में रामपुत्र का उल्लेख एक शासन के रूप में है। रामपुत्र जी जिनकी हत्या कर दी गई उनका उल्लेख एक शासन के रूप में है। आगे लिखा चंद्रगुप्त द्वितीय को श्रीदेवी, क्या चंद्रगुप्त द्वितीय को, सॉरी गाइस, देवश्री, देवराज, देवगुप्त भी कहा जाता है। इसने विक्रमांक, विक्रमादित्य तथा परम भागवत की उपाधि धारण की थी। ठीक है गाइज, अब विक्रमांक की उपाधि इनके पिताजी ने भी धारण की थी। तो चंद्रगुप्त द्वितीय को क्या क्या कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है दाई, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि देवश्री, देवराज और देवगुप्त किसे कहा गया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय को कहा गया। उसने विक्रमांक, विक्रमादित्य तथा तथा परमा भागवत की उपाधि धारण की थी। आगे गाइस बात करते हैं, चंद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख उदयगिरी के अभिलेखों में मिलता है। ठीक है, आगे गाइस चलते हैं तो चंद्रगुप्त की विजयों का उल्लेख किससे मिलता है? उदयगिरी के अभिलेखों से मिलता है। अगर लिखा है चंद्रगुप्त के समय पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र और उज्जैनी शिक्षा के दो प्रमुख केंद्र थे। पर चंद्रगुप्त के समय पाटिल और उज्जैनी शिक्षा के क्या थे? दो प्रमुख केंद्र थे। पाटलिपुत्र चंद्रगुप्त की पहली और उज्जैनी दूसरी राजधानी थी। किसके समय? चंद्रगुप्त के समय पहली राजधानी थी गाइस। चंद्रगुप्त के समय किसके समय गाइस? चंद्रगुप्त के समय पहली और ये दूसरी उज्जैनी राजधानी थी। ठीक है गाइस, दूसरी राजधानी क्या थी? उज्जैनी थी। आगे लिखा है चंद्रगुप्त द्वितीय के समय चीनी यात्री फहयान भारत आया था। ठीक है, तो चंद्र ये भी इंपॉर्टेंट है, फिर स्टार टिक कीजिए, वन लाइनर नोट्स बना रहे हैं तो वहाँ लिख लीजिए चंद्रगुप्त द्वितीय के समय चीनी यात्री फहयान भारत आया था। आगे गाइस क्लियर करते हैं। गाइस इसके बाद आपको मिनिमम तीन वीडियो और मिलेंगे जिसके बाद प्राचीन भारत खत्म हो जाएगा। फिर हम लोग मध्य भारत, आप, आप कमेंट करके बता दीजिए कि आपको पढ़ना है। अगर मध्य भारत कहेंगे तो मध्य भारत में चलेंगे या फिर जियोग्राफी कहेंगे तो जियोग्राफी में पढ़ेंगे। ठीक है, अगर चंद्रगुप्त द्वितीय के समय किसकी बात की जा रही है गाइस? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय चीनी यात्री फहयान आज आया भारत देख चुके हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय ब्राह्मण धर्म अपने चरम पर था, यानी कि ब्राह्मण धर्म अपने चरम पर था, उसका बहुत तेजी से प्रसार और प्रचार चल रहा था। चंद्रगुप्त द्वितीय आगे आज के चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को परास्त कर विक्रमादिव्य दिव्य की उपाधि धारण की थी। विक्रमादिव्य के उपाधि चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों को परास्त करके प्रारंभ की थी। आगे गाइस बात करें नेक्स्ट स्लाइड में आगे आगे आते हैं कुमार गुप्त और महेंद्र जी का जिक्र हो रहा है, देख लेते हैं इसमें भी गाइस, ठीक है। महेंद्र जी चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद कुमार गुप्त गुप्त वंश का अगला शासक बना चंद्रगुप्त द्वितीय के बाद, ठीक है। देखिए फिर से गाइस एक बार थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। गुप्त वंश sri gupta जी ने किया, फिर Ghatotkach आया, है ना। Ghatotkach के बाद भी चंद्रगुप्त जी आए, फिर उनका भाई रामगुप्त को पढ़ा ना, इस स्कंद गुप्त आया, उसका पुत्र रामगुप्त, और रामपुत्र का भाई कौन था? चंद्रगुप्त। चंद्रगुप्त के बाद अब कौन आ गया? कुमार गुप्त, ठीक। गुप्त वंश का अगला शासक बनता जो ध्रुवा देवी का पुत्र था। किसका पुत्र था? ध्रुवा देवी का पुत्र था। ध्रुवा देवी वही थी जिन्होंने शकों को समर्पित कर दिया था। बाद में अपने भाई रामपुत्र की हत्या कर दी और ध्रुवा देवी को शकों से जीतकर, है ना, फिर से सिंहासन पर बैठा था चंद्रगुप्त, ठीक। आगे बात करें जी, क्या लिखा है, विल्सड़ अभिलेखों एटा यूपी में जो स्थित है उनमें से कुमार गुप्त यानी गुप्त वंश की वंशावली प्राप्त होती है। गुप्त वंश की वंशावली के बारे में जानकारी प्राप्त होती है कहाँ? विलसड़ अभिलेख किसे कहते हैं, जो कि एटा यूपी में स्थित है, ठीक है गाइस। आगे बात करते हैं हम लोग गुप्त वंश के विषय में पढ़ रहे हैं। गुप्त वंश का सबसे ज़्यादा अभिलेख कुमार गुप्त, गुप्त वंश के सबसे ज़्यादा अभिलेख कुमार गुप्त के प्राप्त होते हैं। गुप्त वंश के सबसे ज़्यादा अभिलेख लिखे गए हैं उन्हें कुमार गुप्त जी ने लिखा है। आगे चलते हैं गाइस नेक्स्ट स्लाइड पर। आगे बात करें तो गाइस देखा लिखा है कुमार गुप्त के सिक्कों से पता चलता है कि अश्वमेध यज्ञ कराया था। यस गाइस फिर इंपॉर्टेंट है, टिक करते हैं, इसे नोट करेंगे वन लाइनर में। कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट देख लेते हैं गाइस कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी। यहाँ से मिल गया ये क्वेश्चन। तो नाल कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना स्थापना की थी, ठीक है गाइस, क्लियर हो रहा है। कुमार गुप्त ने महेंद्र दिव्य तथा श्री महेंद्र की उपाधि धारण, महेंद्र तथा श्री महेंद्र की उपाधि कुमार गुप्त ने धारण की थी। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से लर्न कर लीजिए, आपसे भी कई बार पूछा है। अगला जब रिवीजन क्लास होगी तो पूछेंगे क्या कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कुमार गुप्त ने किसकी स्थापना की थी? कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। ओके गाइस, क्लियर हो रहा है, आगे चलते हैं, ठीक है। कुमार गुप्त ने महेंद्र महेंद्र दिव्य तथा महेंद्र की उपाधि धारण की थी। कुमार गुप्त कार्तिकेय का उपासक, सॉरी गाइस, कार्तिकेय का उपासक था। कुमार गुप्त कार्तिकेय का उपासक था, ठीक है गाइस। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक गाइस, लिखा है स्कंद गुप्त की बात करते हैं। कुमार गुप्त की बात किसका स्टार्ट होता है गाइस? स्कंद गुप्त की बात करते हैं। कुमार गुप्त की मृत्यु के बाद अगला शासक स्कंद गुप्त बनता है, जिसके शासन संभालते ही भारत में हुणों का आक्रमण हो गया। यानी कि गाइस अब यहाँ काम खत्म होने वाला है, इसके बाद हुणों का आक्रमण हो गया। आगे लिखा स्कंदगुप्त की हुणों की विजय का उल्लेख जूनागढ़ के अभिलेख से प्राप्त होता है, ठीक है।
तो स्कंदगुप्त की हुड़ों के विजय का अभिलेख किससे प्राप्त होता है? जूनागढ़ अभिलेख से प्राप्त होता है। आगे लिखा है स्कंदगुप्त के ने गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील की मरम्मत कराई थी। सुदर्शन झील से आ गया गाइस, तो इसके फिर से इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा पूछे पीछे का पूछ लेते हैं। सुदर्शन झील का निर्माण किसने कराया था, कमेंट सेक्शन में बताइए गाइस किसने कराया था, आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके बताइए, अभी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है गाइस। निर्माण किसने कराया था और इसके पहले मरम्मत किसने कराई थी, दोनों चीज़ बताइए, ठीक है। आगे लिखते हैं गाइस, है ना, पुष्यमित्र शुंग से रिलेटेड है, हिंट थोड़ा सा दिए देना, आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। स्कंदगुप्त ने गिरनार पर्वत पर स्थित सुदर्शन झील की मरम्मत कराई थी, ठीक है। हाँ बताइए गाइस कि आप लोग कमेंट करके नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। आगे बात करते हैं, इस हमने हिंट दे दी है ना, यस गाइस, स्कंदगुप्त पुष्यमित्र शुंग से रिलेटेड है थोड़ा थोड़ा। स्कंदगुप्त ने सुदर्शन झील के निर्माण निर्माण कराया, क्या किया, निर्माण कराया तथा सौराष्ट्र का राज्यपाल वर्णदत्त तथा चक्रपालानी को सौंपा था। स्कंदगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण फिर से कराया और सौराष्ट्र के राज्यपाल पर्णदत्त के पुत्र चक्रपाणि को सौंपा था कि चक्रपाणि जी आप जाइए और सौराष्ट्र जो है सुदर्शन झील का निर्माण कराइए, ठीक है गाइस। आगे बात करती है गुप्त वंश का अंतिम योग्य शासक भानुगुप्त था। गुप्त वंश का अंतिम योग्य शासक कौन था? भानुगुप्त था, जिसने विश्व का सर्वश्रेष्ठ वीर या महा, महान राजा कहा जाता है, जिसे विश्व का सर्वश्रेष्ठ क्या कहा जाता है? गुप्त वंश के अंतिम शासक भानुगुप्त को विश्व का सर्वश्रेष्ठ वीर या महान राजा कहा जाता है। किसे? भानुगुप्त को, गुप्त वंश का अंतिम शासक। गुप्त वंश की कहानी खत्म हो रही गाइज। आगे लिखा है भानुगुप्त के एरण अभिलेख। तो एरण अभिलेख किसका था गाइज? भानुगुप्त जी का था। फिर इंपॉर्टेंट एक पॉइंट मिला, नोट कर लिया वन लाइनर में कि भानुगुप्त के एरण अभिलेख से सती प्रथा का उल्लेख प्राप्त होता है। ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है गाइज कि भानुगुप्त जी के एरण अभिलेख से सती प्रथा के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। ओके गाइज, क्लियर हो रहा है। आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, ठीक है इस आगे बात करें हम लोग, बस खत्म होने वाला है गुप्त वंश का। इसके बाद आपको दो वीडियो तीन वीडियो मिलेंगे, फिर प्राचीन भारत खत्म हो जाएगा। गुप्त वंश का काफ़ी इसके बाद गाइस एक आएगी जो है सौ या दो सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की क्लास, उसे जरूर अटेंड कीजिएगा। गुप्त वंश का अंतिम योग्य शासक भानुगुप्त तथा भानुगुप्त तथा विश्व का सर्वश्रेष्ठ वीर या महान राजा कहा जाता पता है। एरण अभिलेख से भानुगुप्त जी का कौन सा अभिलेख था? एरण अभिलेख किसका था? भानुगुप्त जी का। आगे गाइस देखते हैं गुप्त काल की प्रमुख रचनाएं देख लेते हैं। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट गाइस यहाँ पर जो पढ़ने जा रहे हैं गुप्त काल की प्रमुख रचनाएं। पहले है कुमार संभवम, किसने लिखी थी? कालिदास। कुमार संभवम किसकी थी? कालिदास जी की। आगे लिखा है रिपुसंहार किसकी थी? कालिदास जी की। रघुवंश किसकी थी? कालिदास जी की, जो कि गुप्त काल से रिलेटेड हैं। ठीक है गाइस, तीनों रचनाएं सारी हो गई। फिर से कुमार संभवम, कुमार संभवम कालिदास, रिपुसंग रिपुसंहार कालिदास और रघुवंश कालिदास। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं हम लोग।
आगे बात की जाए गाइस, अब महा ये वाली तो आपकी पढ़ी ही रचना ही है कालिदास की, मालविकाग्निमित्रम कालिदास, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास और विक्रमोर्वशीयम कालिदास, ये सब कालिदास जी की रचना थी। आगे गाइस देखते हैं मुद्रा राक्षस, पता है विशाख दत्त का नाटक है, भी इंपॉर्टेंट है जो अभी बताने जा रहा है गाइस। मुद्रा राक्षस का संबंध किससे है? विशाख दत्त जी से। मुद्रा राक्षस का संबंध किससे गाइस? विकास दत्त से, विशाख दत्त से। मुद्रा राक्षस का संबंध किससे है? विशाख दत्त से, ठीक है, किससे है? विशाख दत्त। फिर से एक बार देखते हैं, मालविकाग्निमित्रम कालिदास, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास, आगे विक्रमोर्वशीयम कालिदास, मुद्रा राक्षस विशाख दत्त। मुद्रा राक्षस किसकी है गाइस? मुद्रा राक्षस विका विशाख दत्त। मुद्रा राक्षस किसकी है? विशाख दत्त जी की है गाइस। आगे देखते हैं, ठीक, मुद्रा राक्षस विशाख दत्त। आगे देवकी चंद्रगुप्त विशाख दत्त, देवकी चंद्रगुप्त किसकी है? विशाख दत्त जी की है गाइस। आगे देखते हैं काव्य दर्शन दंडनी जी की है। आगे दस कुमार चरित दंडनी जी की है। आगे वाइज बात करें तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हर्ष चरित्र बाल भट्ट, ये इंपॉर्टेंट है गाइज, हर्ष चरित्र इंपॉर्टेंट है गाइस, स्टार टिक कीजिए। हर्ष चरित्र किसका है? बाल भट्ट जी का। हर्ष चरित्र किसका है? बाल भट्ट जी का। कादम्बरी किसकी रचना है? बाल भट्ट जी की। आगे लिखा है नागानंद किसकी रचना है? नागानंद गाइस हर्षवर्धन जी की है। नागानंद किसकी रचना है गाइस? नागानंद हर्षवर्धन जी की रचना है। नागानंद किसकी रचना है गाइस? हर्षवर्धन जी की रचना है। नागानंद हर्षवर्धन जी की रचना है। ऐसे करके आप सारी रचनाओं को नोट डाउन कर लीजिए, सारी मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट। यहाँ से दो चीज़ें मान लीजिए, एक स्टार इसमें भी स्टार्ट कीजिए, मुद्रा राक्षस भी इंपॉर्टेंट है विशाख दत्त जी की है ना, और मालविकाग्निमित्रम भी इंपॉर्टेंट है कालिदास जी की, और हर ये कादम्बरी बाल भट्ट की और हर्षचरित बाल भट्ट की, ये इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। रत्नावली हर्षवर्धन की है, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, आगे बात करते हैं यहाँ से गाइज किरात जुनिया, क्या बात की जा रही है गाइज? यहाँ के लिखा है किरात, किरात अर्जुनियम, ये है भा, भारविशाख की, ठीक है। किसकी गाइज बात की, किसकी रचना है गाइज? ये तो कुछ मिस हो रहा है, ठीक, देख लेते हैं हर्षवर्धन, ठीक गाइज। आगे नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, ठीक है, इसको आप गूगल कर लीजिएगा, हमको भी देखना पड़ेगा, देख लेंगे गाइस। आगे देखते हैं रावणवध किसकी है? वत्स भट्ट की है, ठीक है। रावणवध किसकी है? वत्स भट्ट की है। आगे गाइस अमरकोश अमर सिंह की है, अमरकोश अमर सिंह की है, ठीक है। पच सिद्धांतिका वाराहमिरी की है, ठीक है। वृत्त साहित्य वाराहमिरी की है, और ब्रह्म सिद्धांत यस गाइस आर्यभट्ट की है। आर्यभट्टियम आर्यभट्ट जी की है। सूर्य सिद्धांत आर्यभट्ट जी की है। पंचतंत्र विष्णु शर्मा इंपॉर्टेंट है ये फिर इंपॉर्टेंट है। पंचतंत्र किसकी है? विष्णु शर्मा की। पंचतंत्र किसकी है? विष्णु शर्मा की। नीतिसार किसकी है? नीतिसार किसकी है? काम, कामन दत्त की। नीतिसार किसकी है? कामन दत्त की। बस गाइस खत्म हो रहा है, आगे बात कर लेते हैं गाइस, ठीक है गाइस। सूर्य सिद्धांत कामदत्त की है, पंचतंत्र विष्णु शर्मा, नीतिसार कामन दत्त और मत्स्यकटिकम शूद्रक के है। मतलब की है कटकम। और सूर्य सिद्धांत, सूर्य सिद्धांत किसने गाइस? सूर्य सिद्धांत किसकी है? आर्यभट्ट की। सूर्य सिद्धांत किसकी है? आर्यभट्ट की गाइस। सूर्य सिद्धांत किसकी गाइस? आर्यभट्ट की। आए कला और साहित्य के विकास की दृष्टि से गुप्त काल को भारतीय इतिहास का क्लासिकल युग कहा जाता है। फिर इंपॉर्टेंट कि यहाँ स्टार्ट कीजिए, वन लाइन नोट कीजिए, क्लासिकल युग किसे कहा जाता है? तो गुप्त काल को, क्योंकि गाइस ठीक है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और यहाँ से बन सकता है, ठीक है गाइस। तो क्लासिकल युग किसे कहा जाता है? गुप्त काल को कहा जाता है। आगे देख लेते हैं गाइस, मंदिरों का निर्माण और विकास गुप्त काल में कुछ हुआ था, देख लिए। जैसे पहले विष्णु मंदिर, किसे बात की? विष्णु मंदिर जो कि तिगुआ जबलपुर मध्य प्रदेश में इंपॉर्टेंट है गाइस। ये यहाँ जितने हैं सारे इंपॉर्टेंट है जो हम सीख रहे हैं गाइस, ठीक है। शिव मंदिर कहाँ है? शिव मंदिर है भ्रमरा ना, नागौदा एमपी में है। पार्वती मंदिर कहाँ है? नैना कुठार एमपी में है। अगले खा दशा अवतार मंदिर कहाँ है? देवगढ़ झांसी में है, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट है। लक्ष्मण मंदिर मेन इंपॉर्टेंट है। लक्ष्मण मंदिर कहाँ है? भीतर गांव कानपुर, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि गाइस ये ईंटों द्वारा निर्मित मंदिर है। किस मंदिर है? लक्ष्मण मंदिर इंपॉर्टेंट। कई एग्जामों में ये क्वेश्चन पूछेगा। ये पांचों क्वेश्चन जो लिखे हैं ये पांचों इंपॉर्टेंट गाइस, फोर या फाइव क्वेश्चन जो है ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है। इनसे क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में, बाकी बनता है। आगे बात की जाती है अजंता की गुफाएं नंबर 16, ठीक, 16, 17 और 19 गुप्त काल के निर्मित हैं। आगे लिखा है बाघ की गुफाएं, ठीक गाइस, गुप्त काल के निर्मित हैं जो ग्वालियर मध्य प्रदेश में हैं। आगे ग्राम का शासक ग्राम सभा द्वारा संचालित होता था तथा ग्राम के मुखिया को ग्रामीण, इंपॉर्टेंट बना, ग्राम के मुखिया को क्या? ग्रामीण, ग्राम के मुखिया को क्या? ग्रामीण तथा और सभी को महत्तर कहते थे। ग्राम समूहों की छोटी इकाई को पेट तत् कहा जाता था तथा इसके मुखिया को पेटपति कहा जाता था। ये भी इंपॉर्टेंट बना, वन लाइन नोट कीजिए। ग्राम समूहों की छोटी समूह को, ग्राम समूहों के छोटे समूह को पेट और इसके मुखिया को पेटपति कहा जाता था। और ग्राम के मुखिया को ग्रामीण, ग्राम के मुखिया को क्या? ग्रामीण कहा जाता था। कहाँ? गुप्त काल में। आगे बात की जाते हैं पेट के विषय, आगे बात करते हैं गाइस, लिखा है ठीक है, पेट के विषय में लिखा है गाइस, यहाँ डिस्कस करते हैं थोड़ा सा। पेट के विष-, पेट से बड़ा विषय होता था जिसका मुखिया विषपति होता था। पेट से थोड़ा बड़ा, जैसे सेकंड लेवल पे कौन होता था, विषय था, जिसके मुखिया को विषपति कहा जाता था। ठीक है, विषय आगे लिखा सबसे बड़ी इकाई देश होती थी। क्या होती थी? जिसके शासन को गोप्ता कहा जाता था। सबसे बड़ी इकाई क्या होती थी? देश, जिसके शासन को गोप्ता कहा जाता था। गुप्त काल में साधारण पुलिस कर्मचारी को चाट और भाट कहते थे। पुलिस कर्मचारी को चाट और क्या कहा जाता? भाट कहा जाता था। जबकि पुलिस अधिकारी को दंड दंड परि, परिस्क, दंड परिस्क, दंड परिस्क कहा जाता था। ठीक है गाइस, क्लियर हो गया। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं, दंड परिस्क कहा जाता है। आगे देख लेते हैं भूमि, क्या बात की जा रही है गाइस, भूमि की सिंचाई के लिए घंटी यंत्र, भूमि के सिंचाई के लिए घंटी यंत्र तथा राहट का प्रयोग किया जाता था। राजस्व का मुख्य स्रोत भूकर हुआ करता था, जो कि कुल आय का 16 से 25% लिया जाता था। गुप्त काल में सर्वाधिक सोने की मुद्राएं स्वर्ण मुद्रा जारी करी गई, जिसे दिनार कहते थे। तो स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? दिनार कहते थे। आगे लिखा है तथा चांदी की मुद्रा को रुपयक कहा जाता था। चांदी की मुद्रा को रुपयक कहा जाता था। गाइस यहाँ की बात आ गई है तो बताइए सर्वप्रथम मुद्रा के कहाँ से हमको कहाँ सुनने को मिला है? मुद्रा का आगमन चले प्राचीन भारत पर जब विदेशी आक्रमण हुए। तो बताइए जो है मुद्रा कब आई, किसके शासनकाल में? तो किसके गाइस? ईरानियों के शासनकाल में पहला जब आप आक्रमण हुआ, ठीक गाइस, तो सफल नहीं रहा, लेकिन दूसरा दारा प्रथम द्वारा सफल आक्रमण किया गया, ठीक है। उस उसी के बाद ईरानियों के द्वारा सर्वप्रथम मुद्रा आई, खरोष्टी लिपि आई जो अरामेइक से जन्मी थी, ठीक। ये सब चीज़ें जो है ईरानियों के आक्रमण के पश्चात आई। फिर यूनानियों का आक्रमण, तो वो सारे वीडियो नहीं पढ़े तो जाके आप लोग देख लीजिए, ठीक गाइस। आगे गुप्त काल में पर्दा प्रथा का प्रचलन उच्च वर्ग में प्रचलित था, यानी पर्दा प्रथा उच्च वर्ग के लोग करते थे। कहाँ? गुप्त काल में, ठीक गाइस। आगे थोड़ा सा देख लेते हैं, गाइस खत्म होने वाला थी, इसे क्लास क्लास थोड़ा सा स्पीड में लीजिए ताकि बड़ी क्लास है। आगे लिखा है गुप्तों का राजकीय चिन्ह विष्णु वाहन था। विष्णु का राष्ट्रीय चिन्ह क्या था? विष्णु का वाहन गरुड़। विष्णु का वाहन क्या था? विष्णु का वाहन गरुड़। यस गाइस, विष्णु का वाहन क्या था गाइस? गरुड़ था, ठीक गाइस। आगे डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक। आगे बात करें गुप्त काल में ब्राह्मणों की स्थिति बहुत उच्च बहुत उच्च थे, उन्हें करमुक्त रखा गया था, यानी कि ब्राह्मणों को करमुक्त रखा गया था। कहाँ? गुप्त काल में, क्योंकि उन्हें उच्च स्थिति प्राप्त थी। आगे लिखा गुप्तों में वैष्णव धर्म की को अपना राजकीय धर्म माना जाता था। गुप्त लोग वैष्णव धर्म के उपासक थे और उसे अपना राजकीय धर्म मानते थे, ठीक है गाइज। आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। आगे बात कीजिए, बस गाइज एक दो स्लाइड और बची, खत्म हो रहा है।
गुप्त काल क्या लिखा है? गुप्त काल में आर्यभट्ट एक महान गणितज्ञ थे जिन्होंने दशमलव पद्धति की खोज की। Important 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 most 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 important guys, फिर से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। तो गाइस ये तो सबको पता है कि, कि दशमलव की खोज किसने की थी, दशमलव पद्धति की खोज किसने की थी? आर्यभट्ट ने। किसने? आर्यभट्ट ने, ठीक है। लेकिन किस किस काल से रिलेटेड थे? तो गुप्त काल से रिलेटेड थे, बहुत कम लोगों को मालूम होगा, तो इसलिए गाइस नोट कीजिए, गुप्त काल के महान गणितज्ञ जिन्होंने दशमलव पद्धति की खोज की थी, बहुत बड़े गणितज्ञ थे आर्यभट्ट जी। चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में संस्कृत भाषा का सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास थे। तो गाइस ये भी गुप्त कालिदास का रिलेशन किस वंश किस वंश से है? तो गुप्त वंश से है। चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में संस्कृत भाषा का सबसे प्रसिद्ध कवि कालिदास थे। अभी हमने पीछे कालिदास की सारी रचनाएं की, उन्हें आप नोट डाउन कर लीजिए। इस विष्णु शर्मा, गुप्त काल में कौन? विष्णु शर्मा द्वारा लिखित पंचतंत्र संस्कृत संस्कृत का संसार का सर्वाधिक प्रचलित ग्रंथ माना जाता है। ठीक है गाइस, पंचतंत्र की कहानियाँ बहुत सारी सुनी होंगी। तो विष्णु गुप्त किस काल की हैं? वो गुप्त काल से रिलेटेड हैं विष्णु शर्मा जी। ठीक है गाइस, तो इसको पंचतंत्र लिखा था। आगे लिखा गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। क्या कहा जाता है गाइस? स्वर्ण युग। यस गाइस, गुप्त काल को भारतीय इतिहास, गाइस इतनी ज़्यादा क्लासें ले जाती है तो लेते लेते वो हो जाता है ना। गुप्त काल को किसे गाइस? गुप्त काल को, गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। क्यों गाइस? और इसे स्वर्ण युग भी कहा जाता है और संगीत के विषय में भी अभी आपने पढ़ा कि इसे कहा जाता है। ठीक है गाइस, तो गुप्त काल मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आएंगे तो इसमें ज़्यादा जो चीज़ें डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। ठीक, अभी इसको आप देखते रहिए और नोट्स इसकी वन लाइन जरूर बनाते रहिए। गुप्त काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है गाइस, आगे देख लेते हैं हम लोग। ठीक, आगे बात आर्यभट्ट, किसकी बात की जा रही है गाइस? आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने लिखा है, जिसने की रचना की, आर्यभट्ट ने आर्यभट्टी और सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे। इसने ही सर्वप्रथम बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। ठीक है, फिर इंपॉर्टेंट बात आ गई, फिर आप इसे नोट डाउन कीजिए वन लाइनर में। आर्यभट्ट ने सर्वप्रथम आर्यभट्टी नामक सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे, इसी ने सर्वप्रथम बताया कि सूर्य पृथ्वी चारों ओर घूमती है। ठीक गाइस, तो आर्यभट्ट जी किस वंश से रिलेटेड थे? गुप्त वंश के समकालीन थे। गाइज अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो एक बार लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे भी मेरा प्रोत्साहन बढ़े। ठीक है, हमारी कुछ जो है लाइव क्लासें भी रहती है, उन्हें भी गाइज आप लोग अटेंड करते रहिए। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिए। ठीक गाइज, एंड जो है आपको कोई बताना चाहते हैं, कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में देकर दे दीजिए। मेरे सभी वीडियो देखिए और जिसमें मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट कहता हूँ गाइज उनको वन लाइनर में नोट जरूर करते रहिए। ठीक, सारे important point guys one liner में नोट कर लीजिए। ठीक गाइज, अगर आपको अच्छा लगे तभी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for class. तब तक के लिए मिलते हैं गाइज अगले वीडियो में। जब तक के लिए गाइज जय हिंद, जय भारत।